हेलो दोस्तों, welcome back again to the YouTube channel. और बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करेंगे self management skills class 10 physical activity जो सब्जेक्ट है उसकी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, बिकॉज बहुत सारी वीडियोस आपको मिलने वाली हैं, है ना। और जो UNIT 1 2 3 एंड ऑल दैट आप चैनल की लिस्ट में जो लेटेस्ट वीडियोस है उसमें चेक कर सकते हैं, बहुत सारी वीडियोस अपलोड करी हैं physical education class 10 की। तो जिसका जो भी डाउट है वो उन वीडियोस से क्लियर कर सकता है। ओके, एंड ये जो वीडियोस हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देना क्लास के में, सो दैट आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको अगर नहीं मिल रहा है कोई सोर्स तो यहाँ से पढ़ सकता है। ये वीडियोस बिल्कुल ही सिंपल एंड एकदम आसान लैंग्वेज में एक्सप्लेन की गई हैं। अगर कोई लेजेंड ऐसा है जिसने पूरी साल पढ़ाई नहीं की है तो एक आधे घंटे में सारा की सारा सिलेबस वो कवर कर सकता है इन वीडियोस से। ओके, तो चलो बिना कोई टाइम टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो टॉपिक है हमारा वो है self management skills. Self management skills होती क्या है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक इसमें आता है self management. Self management क्या होता है? सबसे पहले तो सेल्फ कंट्रोल, ठीक है। SELF MANAGEMENT का सिंपल सा मतलब है अपने आप को कंट्रोल करना, है ना, अपने आप को मैनेज करना किसी भी सिचुएशन के लिए और किसी भी परिस्थिति से गुजरने के लिए अपने आप को कंट्रोल करना। जैसे आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है किसी भी सिचुएशन को लेके, तो उस टाइम पे अपने आप को कंट्रोल करना, अपने आप को सेल्फ मैनेज करना। ओके, दूसरा पॉइंट इसमें हम लिख सकते हैं ability to control one's emotion. अपने खुद के जो इमोशंस होते हैं उनको कंट्रोल करना, बेसिकली अपने थॉट्स को कंट्रोल करना, हमारे जो विचार हैं कब कौन से टाइम पे कैसे विचार है। जैसे अगर कोई बच्चा बहुत देर से पढ़ रहा है तो कुछ होते हैं टेबल पे बैठे बैठे ना ऐसे थॉट्स आ जाते हैं दिमाग में, एकदम से पूरा माइंड डिस्टर्ब कर देते हैं, है ना। उस टाइम पे कंट्रोल करना अपने आप को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं भी ऐसे ही करता हूं, जैसे अगर मैं पढ़ रहा हूं लेट से और बहुत ज्यादा टाइम हो गया या बीच बीच में बहुत बार डिस्टर्बेंस आते हैं, माइंड में एकदम से कुछ पढ़ रहे हैं और रैंडम से कोई चीज आ जाती है, तो वो क्या करता है पूरे जो पढ़ाई का जो मोमेंटम है उसको खत्म कर देता है, है ना। तो ऐसे में मैं अपना एक सॉल्यूशन बताता हूं। मैं क्या करता हूं, एक पेपर लेता हूं मैं, ठीक है। लेट से मैंने एक एक डायरी ले रखी है ऐसे, ठीक है। मैं एक डायरी लेता हूं और इस डायरी को अपने साइड में रखता हूं। जो भी मेरे माइंड में थॉट आता है, ठीक है, तो वो कभी कभी क्या होता है हम टेबल से उठ जाते हैं उस थॉट की वजह से। मैं इसमें लिख देता हूं कि लेट से जब मेरा ये पांच मिनट दस मिनट जो भी पढ़ाई का टाइम है वो खत्म होगा तब मैं इस पे सोचूंगा, ठीक है। मैंने लिख दिया। फिर पंद्रह मिनट बाद फिर से एक और थॉट आ गया, तो मैंने क्या किया, वो थॉट फिर से इसमें लिख दिया। तो इससे क्या होगा, हमें एक तसल्ली मिल जाती है कि चलो ठीक है अब बाद में देखेंगे। तो ये डायरी अब मैं ऐसे रख लेता हूँ। ये एक पढ़ाई से अलग चीज थी, एक अच्छा तरीका है वैसे डिस्ट्रैक्शंस को रोकने का। Okay, next is skills needed to get success in life. हमारी लाइफ में एक तो सेल्फ मोटिवेट SELF MANAGEMENT हो गया कि हम खुद को कैसे कंट्रोल करेंगे किसी भी सिचुएशन के लिए। उसके बाद कौन कौन सी स्किल्स हैं जो हमें जरूरत होती है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, उसके बारे में बात करूंगा मैं। ओके, आ, एक मिनट, हाँ, तो सबसे पहला इसमें जो स्किल है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, दैट इज सेल्फ अवेयरनेस। एक बन, एक पर्सन के अंदर सेल्फ अवेयरनेस होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेल्फ अवेयरनेस की वजह से ही हम आगे बढ़ पाते हैं लाइफ में, है ना। हमें पता होना चाहिए हमारे आसपास एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है, ठीक है, और खुद की पर्सनैलिटी के बारे में चीजें वो गैदर करना, मतलब अपने बारे में मेन। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमें खुद के बारे में नॉलेज होना चाहिए कि भाई हमारी क्या कैपेबिलिटी है, हम क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। तो खुद के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करना, that is known as the self awareness, कि भाई हम डेली लाइफ सिचुएशंस को कैसे हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। तो अपने बारे में पता होना चाहिए। ओके, उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो अगर कोई बंदा सेल्फ अवेयर है, उसको पता है मेरी कैपेबिलिटीज क्या है, मेरी क्षमता क्या है, मैं ये काम कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, सेल्फ अवेयरनेस हो जाएगा। उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटीज। एक कामयाब होने के लिए किसी पर्सन को रिस्पॉन्सिबिलिटीज का लेना बहुत जरूरी होता है। लेट्स से क्लास टीचर ने किसी ने कोई टास्क दिया कि भाई आप ये काम करो, तो बच्चा क्या करेगा, अपने ऊपर उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेगा, ठीक है। लेट्स से मैं आपको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी देता हूं कि ये जो वीडियोस हैं जैसे आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर सकते हो, है ना, तो अपने दोस्तों की हेल्प करने के लिए, और इसमें कौन सा आपका कोई पैसा खर्च हो रहा है ना, तो ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आप ले सकते हो। इस टाइप की चीजें, तो taking ownership of the task, जैसे मैंने कोई टास्क दिया उसका आप एक ओनरशिप ले रहे हो कि हाँ भाई मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं ये काम करूंगा। Okay, this is the responsibility. तो एक अच्छा सक्सेसफुल पर्सन लाइफ में जो होता है वो सेल्फ अवेयरनेस करता है, मतलब अपने ऊपर पूरी रिसर्च करता है कि भाई मेरे क्या स्कोप है और क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, उसके बाद मेरी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, ठीक है, अपने थ्रू, अपनी सोसाइटी के, अपनी फैमिली के थ्रू। उसके बाद टाइम मैनेजमेंट। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज आएगी क्या, टाइम मैनेजमेंट। किसी भी पर्सन को प्रायोरिटाइज, जैसे आपके पास एक पूरा दिन है, उसमें बहुत सारे टास्क है करने के लिए, तो आप क्या करते हैं, प्रायोरिटाइज करते हैं, मतलब कौन सा काम पहले करना है, उसके बाद फिर कौन सा काम करना है, और जो काम नहीं करना है उसको हटा देंगे लिस्ट से, है ना। तो ये क्या है बेसिकली, ये एक प्रायोरिटाइज है किसी भी चीज को आ, आ, करने के लिए। फिर उसके बाद एक प्रॉपर टाइम टेबल बना सकते हैं। ओके, लेट्स से अभी जैसे अभी आ, आपके एग्जाम आ रहे हैं, तो आपको ये प्रायोरिटाइज होना चाहिए कि भाई मेरा मैथ्स कमजोर है तो मैथ्स खत्म करनी है पहले, साइंस कमजोर है तो साइंस खत्म करनी है, है ना। तो ये क्या है, प्रायोरिटाइज होना चाहिए और एक टाइम टेबल बनाना हो, बना हुआ होना चाहिए for to be a successful person. Okay okay, now next is adaptability. Adaptability का मतलब होता है अपने आप को उसी के थ्रू अडेप्ट कर लेना। अडेप्टेबिलिटी का मतलब रबड़ देखा जैसे आपने, या फिर पानी, पानी को जिस भी वेसल में डालते हैं वो उसी के हिसाब से अपनी शेप बदल लेता है, है ना। तो this is known as adaptability, अपने को उसी के हिसाब से ढाल लेना एनवायरनमेंट के अंदर। जैसे मैंने एक पानी को ग्लास में डाला तो पानी अब क्या हो गया, ग्लास की शेप में हो गया, है ना। पानी को मैंने एक बाउल में डाला तो वो पानी क्या हो गया, बाउल की शेप का हो गया, है ना। एक पानी को बाल्टी में डाला तो बाल्टी की शेप का हो गया। तो पानी ने क्या किया, उस जो भी उसके साथ एनवायरनमेंट में इंसिडेंट हुए उसके साथ उसने क्या किया, अपने आप को अडेप्ट कर लिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, अडेप्टेबिलिटी। तो सक्सेसफुल पर्सन के ये चार गोल्डन जो वो है, क्या बोलते हैं इसको, क्वालिटीज है। एक तो सेल्फ अवेयरनेस होनी चाहिए, उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी, टाइम मैनेजमेंट और अडेप्टेबिलिटी, ये चीजें हैं। ओके।
नाउ नेक्स्ट जो टॉपिक है, देखो ये चीज है ना मैं फटाफट खींच रहा हूँ, इन द समझ में भी आएंगी, कोशिश करूंगा, क्योंकि यार टाइम बहुत कम है, है ना, आप लोग का जो टाइम है वो मैं बचाना चाहता हूँ एक्चुअल में। नाउ क्योंकि अभी इंपॉर्टेंट टाइम है एग्जाम्स का। नाउ सेशन वन देखो, स्ट्रेस मैनेजमेंट। अब यहाँ पे सेल्फ जो स्ट्रेस मैनेजमेंट है उसके बारे में पढ़ेंगे, एक सेकेंड। हम्म तो जो आपकी जो self management skills में स्किल्स हैं उसमें जो पहला सेशन है आपका वो है स्ट्रेस मैनेजमेंट। स्ट्रेस मैनेजमेंट क्या होता है वो देखते हैं। सबसे पहली बात, आपको स्ट्रेस होता कब है, स्ट्रेस है क्या सबसे पहले तो वो देखते हैं, है ना, उसके बाद फिर देखेंगे आपको स्ट्रेस आएगा कब। नाउ स्ट्रेस होता क्या है, ये एक ऐसा emotional, mental, physical and social reaction होता है जो डिमांड और थ्रेट पे होता है, ठीक है। लेट्स से अब कुछ बच्चे होंगे जो स्ट्रेस में होंगे physical education exam को लेके, क्योंकि उनको पता ही नहीं है क्या करना है, है ना। तो ये वीडियोस बेसिकली उन्हीं के लिए है, और जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके कैसे ना कैसे पास हो ही जाएंगे, सिंपल सी बात है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, स्ट्रेस मैनेजमेंट में स्ट्रेस होता क्या है। अब फॉर एग्जाम्पल अभी जो आपका एग्जाम है वो 16 फेब 2023 को है, राइट। अगर ये एग्जाम अपडेट हो जाए, ऐसा होगा नहीं, मान के चलो, है ना, कि भाई ये एग्जाम कल ही होना है, तो बहुत सारे बच्चे स्ट्रेस में आ जाएंगे। तो this is known as demand and threat, ठीक है। ये जस्ट एक एग्जाम्पल के तौर पे बताया है मैंने, ऐसा होगा नहीं, 16 को ही आपका एग्जाम। तो ये क्या हो गया, डिमांड एंड थ्रेट। थ्रेट का मतलब आपको डर लग रहा है किसी भी चीज से, और डिमांड मतलब आपसे कोई बहुत ज्यादा चीजें मांग रहा है, ठीक है, एनवायरमेंट हो या कोई भी बंदा हो, ठीक है, वो आपसे कुछ चीजें ज्यादा मांग रहा है, तो किस सिचुएशन की जो डिमांड होती है उसके हिसाब से आपको स्ट्रेस आता है, और आपको डर लगना है किसी भी चीज से, तो वो स्ट्रेस है। तो ये डिमांड और थ्रेट ही क्या होता है, ये स्ट्रेस होता है, और इन्हीं की वजह से क्या होगा, एक पर्सन के अंदर स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा। ओके, नाउ अब यहां पे बात करेंगे ABC of the stress, ABC of the stress management. यहां पे इंपॉर्टेंट चीज है ध्यान रखना, क्योंकि ये एग्जाम में आ सकता है। What is the ABC, what is stress management, और उसका जो एबीसी होता है वो क्या होता है। सबसे पहला एडवर्सिटी, अरे यार क्या सेलेक्ट हो जाता है बार बार, ओके एक सेकेंड यार, हम्म एडवर्सिटी और द स्ट्रेसफुल इवेंट। सबसे पहले सबसे पहले उस इवेंट को पता लगाना है कि किस इवेंट्स की वजह से, किस सिचुएशन की वजह से, किस डिमांड की वजह से हमें स्ट्रेस हो रहा है, ठीक है। उसके बाद बिलीफ और the way you respond the event, आपने किस आ, ये बेसिकली करना क्या होता है, मैं एक चीज मैं बता देता हूं, जो स्ट्रेस मैनेजमेंट है ना उसकी चीजें हैं ये, ठीक है, कि भाई अगर आपको पता करना है कि भाई हम स्ट्रेस को कैसे मैनेज करें, लेट्स से अगर कोई इवेंट हो गया मेरे साथ, कोई घटना हो गई, उसमें मुझे बहुत ज्यादा स्ट्रेस आया, अब मैं क्या करूंगा, उस पर रीथिंक करूंगा, ठीक है, कुछ टाइम बाद या उसी टाइम भी कर सकते हैं। सबसे पहला स्ट्रेसफुल इवेंट की किस सिचुएशन की वजह से वो स्ट्रेस आया। दूसरी चीज, मैंने उस स्ट्रेस, जैसे ही वो स्ट्रेस मुझे मिला, मैंने कैसे उसकी तरफ रिस्पॉन्ड किया, मतलब उस मैंने क्या मेरा रिएक्शन था उसकी तरफ। लेट्स से कि बाइक चला रहे हैं, किसी का एक्सीडेंट हो जाए, अब उसमें क्या होगा, चोट लग गई, स्ट्रेस आएगा, है ना। स्ट्रेस आएगा मतलब बेसिकली परेशानी, एक टाइप से तनाव जिसको बोलते हैं, ठीक है, स्ट्रेस आएगा। अब सबसे पहली बात, किस इवेंट्स की वजह से स्ट्रेस आया, किसी का एक्सीडेंट हो गया, उससे क्या हो गया, स्ट्रेस आ गया उसके अंदर। उसके बाद उसने कैसे रिस्पॉन्ड किया, उसने क्या सबसे पहला उसका रिएक्शन था, घबराने लग गया, रोने लग गया, ठीक है, या बिल्कुल ही एकदम बोला मैं तो पता नहीं क्या ही हो जाएगा। तो इस टाइप की चीजें क्या है, ये स्ट्रेस आपको दिलाएंगी। उसके बाद कॉन्सिक्वेंसेस और actions and outcome of the event, और उसका क्या रिजल्ट आया बेसिकली, है ना। अब जैसे कोई बंदा बिल्कुल ही घबरा गया तो उसको समझ ही नहीं आएगा क्या करना है क्या नहीं करना, वो पता नहीं एम्बुलेंस को कॉल करेगा या नहीं करेगा, है ना। तो इस टाइप की चीजें क्या है, ये आपकी स्ट्रेस मैनेजमेंट की वो है, स्किल्स हैं जो हम डेवलप करेंगे। ओके, नाउ अब स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक्स, अब हम स्ट्रेस को मैनेज कैसे करेंगे, ये तो हो गया कि भाई पता कैसे लगाता है कि जो स्ट्रेस हुआ है वो कैसे हुआ एंड ऑल दैट, वो सारी चीजें। ओके, नाउ अब बात करेंगे स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक। स्ट्रेस को मैनेज करने की क्या-क्या टेक्निक्स होती हैं, किस किस हिसाब से हम स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। ओके, नाउ ओके, सबसे पहला हो जाएगा टाइम मैनेजमेंट। हम स्ट्रेस को कैसे मैनेज कर सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट, ठीक है, टाइम मैनेजमेंट। मैं एक, एक, एक और छोटा सा एग्जांपल लेके बताता हूं आपको कि जैसे आपके एग्जाम्स हैं, अभी एग्जाम है तो यहाँ पे क्या होगा, कुछ बच्चे होंगे स्ट्रेस ले लेंगे, उसके बाद स्ट्रेस लेने के बाद उनका रिएक्शन क्या होगा, पता नहीं कैसे पढ़ाई करें, क्या करें क्या नहीं करें, मैथ्स कंप्लीट, इतना सारा सिलेबस है, कैसे कंप्लीट करें कैसे नहीं करेंगे। कुछ होंगे जो क्या करेंगे, उस स्ट्रेस को ना लेते हुए पढ़ाई करेंगे, और जो स्ट्रेस में जो टाइम वेस्ट किया उसमें क्या हुआ, पढ़ाई कर ली तो थोड़े बहुत मार्क्स आ जाएंगे, है ना। तो वो क्या है, स्ट्रेस को मैनेज कर लिया उन्होंने। अब यहाँ पे स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक, हम कैसे स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहला टाइम मैनेजमेंट, अपना जो टाइम कहाँ आप वेस्ट कर रहे हो, कहाँ आप खर्च कर रहे हो, वो जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। उस टाइम वेस्ट की वजह से ही जो क्या होगा, स्ट्रेस कम होगा थोड़ा। उसके बाद physical exercise and fresh air. अब किसी को बहुत ज्यादा स्ट्रेस है, है ना, बहुत ज्यादा आ, मतलब प्रॉब्लम हो रही है किसी भी सिचुएशन को लेके कि भाई मैं तो फंसा हुआ हूँ, इस सिचुएशन से बाहर ही नहीं निकल पा रहा। बहुत सारे फैमिलीज होती हैं जिसमें फाइनेंशियल कंडीशंस होती हैं, है ना, फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है कि भाई फैमिली में पैसे कम है, कैसे इस सिचुएशन से बाहर निकला जाए, है ना। तो कुछ होंगे कमाने के रास्ते ढूंढेंगे, बहुत सारी सिचुएशंस होती हैं लाइफ के अंदर। तो यहाँ पे एक तो टाइम मैनेजमेंट करना है, उसके बाद फिजिकल एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज इन द सेंस कि आपकी जो बॉडी है वो थोड़ी ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहे, है ना, आपके जो न्यूरॉन्स है वो अच्छे से काम करें आ, पूरी बॉडी के अंदर, है ना। फ्रेश एयर लो जाके, फिर उसके बाद हेल्दी डाइट खाएं, है ना, हेल्दी डाइट। कुछ जैसे बहुत आ, सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत समय से स्ट्रेस होता है।
दो महीने तीन महीने से एकदम प्रॉब्लम में ही चल रहे हैं, ठीक है, तो उनका ध्यान रखने के लिए ये चीजें होती हैं। उसके बाद पॉजिटिविटी, अपने ऐसे लोगों के साथ जुड़े जो पॉजिटिव होते हैं, है ना, अपनी फैमिली मेंबर से बातें शेयर करो, बहुत सारी चीजें कर सकते हैं हम, ठीक है। उसके बाद स्लीप पूरा, अब कुछ होते हैं जब स्ट्रेस होता है तो किसी को नींद नहीं आती, पूरी रात सोते नहीं है लोग, है ना। जैसे एग्जाम है तो एग्जाम के लास्ट टाइम, कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम है या कोई भी एक एग्जाम है तो एग्जाम के लास्ट टाइम लास्ट डे किसी को नींद नहीं आएगी, है ना, तो ये काम नहीं होने चाहिए। तो ये टेक्निक्स हैं बेसिकली, प्रॉपर नींद लेना, पॉजिटिविटी लाना बॉडी के अंदर, ठीक है भाई, उन बंदों के साथ बैठना जो पॉजिटिव होते हैं, अपनी फैमिली। फिर holiday with friend and family, और अपनी जो फैमिली और फ्रेंड्स है उनके साथ घूम के आना, है ना। अभी मत घूमना क्योंकि अभी तो एग्जाम है, एग्जाम के बाद आराम से पूरा स्ट्रेस रिलीव कर लेना, है ना। तो ये क्या होगा, अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ क्या करना, छुट्टियां स्पेंड करना। तो ये क्या है, स्ट्रेस को मैनेज करने की टेक्निक्स है। इससे क्या होगा, आपका दिमाग एकदम स्ट्रेस वाली डायरेक्शन से हटके दूसरी तरफ चला जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं अभी, देखो, okay, emotional intelligence, this was all about the stress management. Next topic है हमारा क्या, इमोशनल इंटेलिजेंस। एक सेकंड, हम्म, इमोशनल इंटेलिजेंस, यहां पे देखो, ability to identify and manage own emotion. अब इमोशनल इंटेलिजेंस क्या होता है, हमारे जो इमोशंस होते हैं, है ना, कोई दुखी होता है, कोई खुशी होता है, ठीक है, तो ये जो इमोशंस होते हैं इनको भी हमें मैनेज करना चाहिए, ठीक है। जो ई आई है इसको बोलते हैं ई आई, इमोशनल इंटेलिजेंस, है ना। अब as well as emotions of the others, अब हमें खुद के इमोशंस को भी कंट्रोल करना है और दूसरों के इमोशंस को भी कंट्रोल करके रखना है। ओके, सबसे पहली बात इमोशनल अवेयरनेस। अब इसमें पहला पॉइंट आएगा इमोशनल अवेयरनेस। ये क्या होता है, एबिलिटी टू आइडेंटिफाई इमोशन। सबसे पहले इमोशन को आइडेंटिफाई करना, इमोशन का पता लगाना कि किस टाइप के इमोशन से हम गुजर रहे हैं अभी, हम खुश हैं, हम दुखी हैं, या फिर हम नॉर्मल हैं, ठीक है, या क्या कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो ये सारी चीजें। उसके बाद harnessing emotions, apply emotions to task. अब उन इमोशंस को टास्क कंप्लीट करने के लिए लगाना बेसिकली, है ना। तो यहाँ पे जो हार्नेसिंग इमोशन का मतलब क्या हो गया, उन इमोशंस को, जैसे हम खुश हैं, खुश हैं तो क्या कर सकते हैं हम, अगर मान लो कोई पर्सन खुश खुश है तो वो जो इसके इमोशंस हैं उसको टास्क में बदल दो। अगर कोई खुश है तो बहुत अच्छे से टास्क कंप्लीट कर पाएगा, है ना। अगर कोई पर्सन मान लो दुखी है तो वो टास्क कंप्लीट नहीं कर पाएगा इतनी आसानी से, है ना, क्योंकि उसका माइंड डाइवर्ट होता रहेगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमें इमोशंस को मैनेज भी करना है, सिंपल सी बात है। उसके बाद तीसरा पॉइंट देखो आ गया, मैनेजिंग इमोशंस। अगर कोई पर्सन दुखी है तो यहाँ पे क्या करना है, इमोशंस को मैनेज करना है, उन जो नेगेटिव इमोशंस हैं उनको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, ठीक है। उसके बाद हमारा जो इमोशनल इंटेलिजेंस है वो सही से काम करेगा। जैसे आप इंटेलिजेंट, जैसे नॉर्मल इंटेलिजेंस होता है ना आपका आईक्यू, है ना, तो ये क्या हो गया, आईक्यू क्या हो गया, आपकी पर्सनैलिटी को बताता है बेसिकली कितने ज्यादा आप जल्दी रिस्पॉन्ड कर सकते हैं किसी भी चीज को, तो वो तो हो गया आपका आईक्यू। ऐसे ही ईक्यू होता है बेसिकली, ये उसी का पार्ट है ईआई, इमोशनल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इमोशनल इंटेलिजेंस में तीन चीजें हैं। इमोशनल अवेयरनेस, आपको पता होना चाहिए कि भाई किस टाइप के इमोशंस हैं, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, नॉर्मल है, ठीक है। उसके बाद हार्नेसिंग इमोशंस, उन इमोशंस को अगर मान लो आप अच्छे से खुश हैं तो उन इमोशंस को अप्लाई कर देना टास्क में, टास्क में कन्वर्ट कर देना बेसिकली जो भी आप काम कर रहे हैं। उसके बाद मैनेजिंग इमोशंस, अगर मान लो आ, कि काम अच्छे से नहीं हो रहा है तो अपने इमोशंस को मैनेज करना है, सिंपल सी बात है, है ना। जैसे एग्जाम का फियर है, सिंपल सेम एग्जाम्पल मैं लूंगा, एग्जाम का फियर है तो अपने इस फियर को मैनेज करो, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, यही तो आपकी यूनिट का मतलब है, यही तो आपका जो SELF MANAGEMENT skills हैं ये ऐसे ही डेवलप होती हैं, ओके। उसके बाद एग्जाम्पल ऑफ कंपटीशन मैंने इसमें दिया है, कंपटीशन का एग्जाम्पल दिया है, मैं एक बार आपको बता देता हूं ये जो कंपटीशन का एग्जाम्पल है ये कहां से आया है, एक सेकेंड होल्ड करना। हम्म, ये आपकी पीडीएफ है, आपने देखा होगा, ये चेक कर ली होगी मेरे हिसाब से, तो एनसीईआरटी है एक, है ना। तो यहां से मैंने आपका जो सिलेबस था वो उठाया था, और इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मतलब बकवास है, बकवास इन द सेंस कि बहुत ज्यादा एक्सप्लेन किया हुआ है चीजों को। ओके, तो हम इसको क्या करेंगे, बिल्कुल छोटे छोटे उसमें शॉर्ट आउट कर देंगे चीजों को। एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये हो गया self management skills, stress management, ये रहा एबीसी हो गया, ठीक है, मैनेजमेंट टेक्निक, पॉजिटिविटी। हम्म, यहाँ पे देखो सबसे पहले इमोशनल अवेयरनेस था, harnessing emotion, managing emotions, emotions को मैनेज करना, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, देखो रवि एंड हिज फ्रेंड, अब एक एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पे, मैं वो एग्जांपल आपको समझाता हूं, ये थोड़ा सही रहेगा। एक second, okay, Ravi and his friend Shiv have been practicing for the annual school dance competition. जो रवि और उसका दोस्त था वो क्या कर रहे थे, डांस कंपटीशन के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे। They are both performing solo, वो दोनों की दोनों क्या कर रहे हैं, सोलो डांस कर रहे हैं basically. On the day of competition, competition के दिन शिव वॉन, जो शिव था वो जीत गया। रवि और शिव थे वो डांस कंपटीशन के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे और जैसे ही रिजल्ट आया, डांस कंपटीशन हुआ तो शिव जीत गया। रवि एक्सट्रीमली सैड, अब जो रवि था उसको बहुत ज्यादा दुखी हुई क्या वो जीत नहीं पाया, है ना। He shouted at Shiv unnecessarily कि तेरी वजह से मैं जीत नहीं पाया, और बहुत रोया और अपने पेरेंट्स से उसने दो तीन दिन तक बात भी नहीं करी। तो इसके कॉन्ट्रेरी में, इसके opposite, Ravi would have been emotionally intelligent. Ravi एक इमोशनली इंटेलिजेंट जो रवि था वो क्या हो सकता था, इमोशनली इंटेलिजेंट था। He would have accepted defeat gracefully, ठीक है, and done better next competition. भाई जीता कौन था? शिव जीता ना। और रवि ने उसके ऊपर चिल्लाया कि भाई तेरी वजह से मैं हार गया, तेरी वजह से मुझे प्राइज नहीं मिला। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर यहाँ पे जो रवि के जो इमोशंस थे वो कंट्रोल में नहीं थे, है ना, तो यहाँ पे क्या हुआ, रवि को अपने इमोशंस कंट्रोल करने, करने चाहिए थे और अपनी जो हार थी वो एक्सेप्ट करनी चाहिए थी कि नहीं कोई बात नहीं भाई, तू मेरा दोस्त है, ठीक है, आज तू जीता है, कल मैं और मेहनत करूंगा और फिर मैं जीतूंगा, ठीक है। तो ये बिहेवियर होना चाहिए था। तो इसी को कहते हैं क्या, अपने इमोशंस के ऊपर मैनेज करना, अपने इमोशंस को मैनेज करना, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना। Okay, now manage emotional intelligence. अब कैसे उसको मैनेज कर सकते हैं, how to manage the emotional intelligence, जो ई आई है आपका उसको कैसे मैनेज करना है उसके बारे में देखते हैं। पहला, अंडरस्टैंड इमोशन। सबसे पहले इमोशंस को समझो, पॉजिटिव है नेगेटिव है, क्यों आ रहे हैं, किसकी वजह से आ रहे हैं, है ना। उसी टाइम पे अपने आप से क्वेश्चन करो कि भाई ये क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से ऐसा फील हो रहा है मुझे, है ना। उसके बाद रेशनलाइज करो, do not take decisions abruptly. उसी टाइम पे डिसीजंस मत लो एग्जैक्ट टाइम पे। अगर मान लो आपका मूड खराब है, है ना, किसी ने मूड खराब कर दिया या हो गया किसी, किसी भी सिचुएशन से, उस टाइम पे तुरंत डिसीजंस नहीं लेने चाहिए क्योंकि वो डिसीजन मोस्टली गलत होते हैं, है ना। उसके बाद प्रैक्टिस मेडिटेशन एंड योगा। हम कैसे अपने इमोशनल इंटेलिजेंस को सुधार सकते हैं, योगा कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, ठीक है, माइंड को एकदम पीसफुल सिचुएशन में डाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा जो माइंड है वो एकदम शांत तरीके से बिहेव करेगा, ओके, और अच्छे से एकदम से फॉलो करेंगे होगी चीजें। Okay, this was the page one. यहाँ पे ना पीडीएफ में पेज, जैसे ये पेज वन है, ये सबसे एंड में है यार, ओके, तो इसको आप देख लेना। अब मैं बात करूंगा पेज टू की, जो SELF MANAGEMENT skills है उसका पेज टू, ठीक है। यहाँ पे सेशन टू हो जाता है आपका स्टार्ट। सेशन टू में क्या है, self awareness, strength, weakness and analysis, इसको करते हैं। ओके, सबसे पहली बात जो इसमें ध्यान रखनी है आपको वो है नोइंग योरसेल्फ, खुद को जानना। अब खुद को कैसे जान सकते हैं? पहला, हु एम आई, खुद से सवाल करो कि मैं कौन हूं, ठीक है। लेट्स से मेरा नाम दीपेश है, तो मैं क्या, अगर मेरा नाम दीपेश नहीं होता तो क्या हो सकता था, ठीक है। तो इस टाइप की चीजें खुद से सवाल करना है बेसिकली, खुद खुद को जानने की कोशिश करनी है, ओके, खुद की बॉडी को जानने की कोशिश करो, ओके। उसके बाद पहला बिलीफ, हम किस टाइप की सिचुएशंस पे बिलीव करते हैं, हम किन किन लोगों पे विश्वास करते हैं, किन किन लोगों पे ट्रस्ट करते हैं, ठीक है। हमारा कल्चर क्या है, हमारी जो लैंग्वेज है वो कैसी है, ठीक है। उसके बाद बैकग्राउंड, हमारा बैकग्राउंड क्या है, मेरा फैमिली बैकग्राउंड क्या है, ठीक है। अगर ये बैकग्राउंड नहीं होता तो कैसा होता, ठीक है। तो ये टाइप की चीजें खुद को जानने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे ओपिनियंस क्या है, मैं किस किस बारे में सोचता हूं, है ना। मेरा फेवरेट गेम कौन सा है, मेरा फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है। उसके बाद लाइक्स एंड डिसलाइक, मुझे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद। उसके बाद वैल्यूज, मैं किन किन चीजों को वैल्यू करता हूं, क्या क्या चीजें मेरे लिए इंपॉर्टेंट रखती हैं। तो ये चीजें हैं जो खुद को जानने की आ, वो क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो अपने आप से ये क्वेश्चन पूछते हैं।
पूछना है कि मेरे लिए क्या बिलीफ मैटर करते हैं, क्या मेरा बैकग्राउंड है, क्या मेरे ओपिनियन है, क्या मेरी पसंद है, क्या नापसंद है, और कौन कौन सी चीज मेरे लिए वैल्यू करती है। This is known as who am I में अगर क्वेश्चन आ जाए कि भाई सेल्फ अवेयरनेस, स्ट्रेंथ और वीकनेस को कैसे एनालाइज करना है, तो ये डायग्राम आप बना सकते हैं हु एम आई का, बिलीफ, बैकग्राउंड, ओपिनियन। जरूरी नहीं है यही चीजें लिखनी है, आप अपनी मर्जी से भी ऐड कर सकते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो चीजें, नोइंग योरसेल्फ, खुद को जानने की कोशिश करना, ये तो हो गया। उसके बाद स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को एनालाइज करना। अब हम कैसे स्ट्रेंथ और वीकनेस को एनालाइज करेंगे उसके बारे में बताते हैं। Okay, strength and weakness analysis, देखिए ध्यान से। Okay, by understanding ourself we can, सबसे पहला स्ट्रेंथ और अपनी जो खुद की जो स्ट्रेंथ और वीकनेस होती है उनको एनालाइज करना है। By understanding ourself we can, खुद को जब हम समझते हैं तो हम ये पता लगा सकते हैं। लेट्स से अगर मुझे पता चल गया कि मैं क्या काम कर सकता हूं, क्या नहीं कर सकता, है ना, तो हमें ये हमारी जो एबिलिटीज है, ठीक है, वो पता चल गया। अभी हम एबिलिटीज और इंटरेस्ट के बारे में बात करेंगे नीचे, है ना। उसके बाद बेस्ड ऑन दैट इंफॉर्मेशन, उसी इंफॉर्मेशन पे based we can plan. Okay, देखो ध्यान से सुनो, जो स्ट्रेंथ और वीकनेस है हमें पता होनी चाहिए कि हम किस फील्ड में अच्छे हैं, मेरा कौन सा सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकता हूँ। लेट्स से अगर मैं मेरा मैथ्स अच्छा है तो मैं मैथ्स में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकता हूँ, ये मेरी हो गई स्ट्रेंथ। अगर मुझे कोई सब्जेक्ट नहीं आता है ना, वो हो गया मेरा वीकनेस। तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है और हमारी वीकनेस क्या है, उसी के बेसिस पे हम लाइफ में डिसीजंस ले सकते हैं, ठीक है। तो बाय अंडरस्टैंडिंग आवर सेल्फ, अगर हमने खुद को समझ, समझ लिया तो हमें पता चल जाएगा कि स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है। तो उसी स्ट्रेंथ और वीकनेस के बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, अपना अगला स्टेप बढ़ा सकते हैं लाइफ के अंदर, ठीक है। जैसे अभी टेंथ के क्लास के एग्जाम्स हैं आपके, इसके बाद अगर आपको पता चल गया कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, तो आप अपने सब्जेक्ट डिसाइड करेंगे इलेवेंथ में। कोई सोचेगा कि मैं मैथ साइंस में अच्छा हूं तो वो फिजिक्स केमिस्ट्री साइंस साइड लेगा, ठीक है। कोई बोलेगा मेरा बैंकिंग टाइप कैलकुलेशंस अच्छी हैं, कॉमर्स लेगा फिर वो, है ना। कोई सोचेगा मुझे बिजनेस करना है तो कॉमर्स लेगा। उसके बाद कोई सोचेगा मुझे तो भाई आर्ट्स में ज्यादा अच्छा है, हिस्ट्री, एसएसटी, ज्योग्राफी ये मेरे ज्यादा अच्छे हैं तो मैं एसएसटी लूंगा। तो ये आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस हो गई, यहां से पता चल गया कि आप कौन से सब्जेक्ट लेने वाले हैं। Okay, by improving we will become confident and what we do. अगर मान लो हमारी, अगर मान लो किसी का मैथ्स अच्छा नहीं है लेकिन उसको साइंस लेनी है, तो यहाँ पे क्या होगा, उसको अपना मैथ्स इंप्रूव करना पड़ेगा, है ना, मैथ्स, मैथ्स में अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, अपनी जो वीकनेस है उसको इंप्रूव करना पड़ेगा, यहाँ पे उसको अपनी स्ट्रेंथ बनानी पड़ेगी, तब जाके हम वो सब्जेक्ट ले पाएंगे और हमारा जो बॉडी के अंदर जो कॉन्फिडेंस है, हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ेगा। ओके, नाउ अब बात करते हैं difference between interest and abilities. Interest और एबिलिटीज में क्या क्या डिफरेंस है, राइट। ओके, एक सेकंड, हम्म, मैं इनको मिटा देता हूं। Next, difference between interest and abilities. Now इंटरेस्ट क्या होता है और एबिलिटी क्या होती है उसके बारे में बात करेंगे। तो देखो यहाँ पे things that you look like do in your free time, जो भी आप फ्री टाइम में करते हो, ठीक है, जो आपको खुश रखता है, दैट इज योर इंटरेस्ट। उसके बाद एन एक्वायर्ड और नेचुरल कैपेसिटी, एबिलिटी आपकी नेचुरल होती है, ठीक है। ये इंटरेस्ट जो होता है वो आपका क्या है, टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं होता इंटरेस्ट, है ना, टेम्परेरी होता है इंटरेस्ट बेसिकली। उसके बाद परमानेंट भी हो सकता है कुछ कुछ लोगों में, एक सेकेंड। अब जैसे कुछ लोग होते हैं जिनको खाना बनाना बहुत पसंद है, ठीक है, जिनको क्या है, खाना बनाना बहुत पसंद है, तो वो उनका इंटरेस्ट हो गया। और क्या वो खाना बना सकते हैं, ठीक है, क्या उनके दो हाथ हैं, दो पैर हैं, ठीक है, जिससे खाना बन सकता है, दैट इज देयर एबिलिटी, है ना, दैट इज देयर एबिलिटी। तो यहाँ पे इंटरेस्ट हो गया क्या, लेट्स से किसी को गाना गाना पसंद है, है ना, किसी को क्या है, गाना गाना पसंद है, सिंगिंग करना पसंद, उसको गाने बहुत अच्छे लगते हैं, तो वो उसका इंटरेस्ट है बेसिकली, जिस गाना गा के वो खुश हो जाता है या गाना सुन के वो खुश हो जाता है। लेकिन क्या उसका गला इतना मजबूत है कि वो एक सिंगर बन सकता है? दैट इज योर एबिलिटी, है ना भाई, गाना पसंद है, दैट इज इंटरेस्ट। लेकिन अगर मान लो उसको सिंगर बनना है, तो क्या आपके गले में इतनी वो ताकत है जिससे आप सिंगर बन सकते हैं? That is your ability, your strength, मतलब आपकी कैपेबिलिटी, ओके। उसके बाद things you are curious about और नो वन, ओके, जिस चीजों के बारे में आप क्यूरियस होते हैं, जानने की इच्छा रखते हैं, दैट इज योर इंटरेस्ट, ठीक है। उसके बाद enable you to perform a particular job और टास्क, एबिलिटी से आप प्रोफेशन बनाते हैं, इंटरेस्ट से आप प्रोफेशन नहीं बना सकते, ध्यान रखना इस चीज का। जो इंटरेस्ट होता है उससे आप पैसे नहीं कमा सकते, लेकिन जो एबिलिटी होती है उससे आप पैसे कमा सकते हैं, मतलब अपना प्रोफेशन बना सकते हैं उसको, है ना, जॉब कर सकते हैं उस फील्ड में, लेकिन इंटरेस्ट में जॉब नहीं होती, ध्यान रखना, ओके। इंटरेस्ट क्या होता है बेसिकली, टेम्परेरी है एक टाइप से, एक दिन आया, एक दिन आपको गाना गाना पसंद है, फिर इंटरेस्ट थोड़े दिन बाद चेंज हो जाएगा, ठीक है, कुछ और करने का मन करेगा, तो that is your interest temporary. Ability is your permanent, okay. Now things you want to learn और would you like to do in the future, कुछ ऐसी चीजें जो आप सीखना चाहते हो, है ना। जैसे मैं अपना एग्जांपल दूं, फॉर एग्जांपल लेट से मुझे एक यूट्यूब पे आ, एक टीचर बनना है, ठीक है, अपना एक चैनल बहुत अच्छे से ग्रो करना है इस चैनल को, तो ये क्या है, मेरा इंटरेस्ट है। अच्छा, क्या मैं ये सच में कर सकता हूँ? That is my ability, okay. तो मैं क्या कर रहा हूँ, अपनी एबिलिटीज को इंप्रूव कर रहा हूँ, अपनी जो टीचिंग टीचिंग मेथड्स हैं, अपनी जो वीडियो की जो एडिटिंग मेथड्स हैं, उनको इंप्रूव कर रहा हूँ। दैट इज कि मैं अपनी जो एबिलिटी है उसको इंप्रूव कर रहा हूँ, है ना। तो आप भी अपनी जो एबिलिटीज होती है उनको इंप्रूव कर सकते हैं। उसके बाद एग्जाम्पल देखो, यू मे लाइक म्यूजिक, आपको म्यूजिक पसंद होगा, but you may not be a good at singing, लेकिन आपको गान, आप बाथरूम सिंगर है, है ना, कुछ होते हैं ऐसे, तो आप क्या है, अगर एक बाथरूम सिंगर है तो क्या आप इंडियन आइडल जीत सकते हैं? The answer is no. Simple सी बात है, वो आपकी एबिलिटी पे डिपेंड करेगा कि भाई आप में कितनी क्षमता है, कितनी एबिलिटी है उस चीज को करने की, है ना। तो यहां पे क्या हो जाएगा, जो एबिलिटीज हैं अगर आपकी एबिलिटीज नहीं है तो आप इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, वो फिर आपकी लाइफ में एक बेटर रिजल्ट देंगी। नेक्स्ट देखते हैं, देखो self motivation, that was all about session 2, now this is the session 3, self motivation. क्या होता है सेल्फ मोटिवेशन वो देखते हैं। देखो self motivation is simply the force within you that drives you to do things. अब सेल्फ, आपने वो कछुए और खरगोश वाली कहानी तो सुनी होगी, जब एक रेस होती है तो कछुआ और खरगोश दौड़ते हैं, है ना। कछुआ क्या करता है बेसिकली, थोड़ी दूर दौड़ता है और फिर रुक जाता है, है ना, और सोचता है क्या, थोड़ी देर आराम कर लेता हूं उसके बाद फिर चलेंगे। तो उसका जो सेल्फ मोटिवेशन था वो खत्म हो गया बीच में जाके। कछुआ जो था उसमें मोटिवेशन अंदर तक भरा हुआ था कि नहीं अगर मैं चल रहा हूं तो धीरे धीरे चलेंगे, लेकिन मोटिवेटेड था, कहीं नहीं रुका, ठीक है। और वो फाइनली क्या होता है, अपनी लाइफ की जो रेस है वो जीत जाता है, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, अपने गोल्स को अचीव कर लेता है। तो that this is known as self motivation. अंदर से खुद बंदा उस काम को करने के लिए एकदम तैयार रहे कि हाँ भाई नहीं ये तो करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, है ना। This is your self motivation. Okay, self motivation के टाइप्स क्या क्या होते हैं उसके बारे में देखते हैं। देखो, okay, now types of self motivation. सबसे पहला internal motivation, love. Internal motivation जो खुद अंदर से आता है basically. We do things because they makes us happy. मतलब हम जो खुद अंदर से खुद अपनी मर्जी से करते हैं, जिसको कोई बताने की जरूरत नहीं होती, है ना, खुद अपनी मर्जी से जो, जो करते हैं, that is known as the internal motivation. YouTube पे जैसे वीडियोस मैं बना रहा हूं, आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, आप पढ़ रहे हैं, तो ये क्या है, ये कि मेरा इंटरनल मोटिवेशन है, अंदर से एकदम मोटिवेशन मिल रहा है मुझे। ऐसा भी हो सकता है लेट्स से अगर मेरे सब्सक्राइबर 10 दिन तक नहीं बढ़े तो क्या होगा, डीमोटिवेशन हो जाएगा और मैं चैनल बंद कर दूंगा, है ना। तो ये चीजें नहीं हो सकती, मतलब मेरे साथ नहीं होंगी, क्योंकि मैं एक सेल्फ मोटिवेटेड पर्सन हूं और इन अंदर से खुद अच्छा फील होता है और अंदर से मैं इंटरनली मोटिवेटेड हूं इस चीज काम के लिए, है ना। तो ये चीजें हो सकती हैं। उसके बाद एक्सटर्नल मोटिवेशन। एक्सटर्नल मोटिवेशन मतलब रिवॉर्ड्स। लेट्स से अगर आपको कोई प्राइज मिले, आपको प्राइज मिले किसी भी सिचुएशन को लेके, अगर आप कोई कंपटीशन में जीत जाते हैं तो क्या होगा, एक प्राइज मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल देता हूं, लेट्स से एक रेस हो रही है, उसमें 10 लोग दौड़ रहे हैं, ठीक है, तो जो बंदा जीतता है <clears throat> उसको हजार रुपए का प्राइज मिलता है। तो अब क्या हुआ, ये एक एक्सटर्नल मोटिवेशन है उसके लिए। उसके लिए क्या होगा, this is a external motivation. तो अब यहां पे क्या होगा, अब वो कोशिश करेगा कि अगली रेस भी दौड़े और उसमें भी जीते, है ना। तो ये क्या हो गया, एक रिवॉर्ड मिला, प्राइज मिला, जिससे उसको मोटिवेशन मिला, ठीक है। तो दो टाइप की मोटिवेशन है, इंटरनल जो खुद जिससे हम प्यार करते हैं, जो खुद अंदर से आता है। दूसरा हो गया एक्सटर्नल मोटिवेशन, दैट इज जो रिवॉर्डिंग होता है, जो रिवॉर्ड से आता है, ठीक है भाई, कोई और मतलब बाहर के फैक्टर से आता है। Okay, that is your external motivation.
Got it? Now this was all about the session 3, right? अब सेशन 4 जो है आपका qualities of self motivated person, I think 3 ही है, ये पेज 3 है, ये लास्ट पेज है आपकी पीडीएफ का। इसके बाद आपकी ये जो पीडीएफ है वो खत्म हो जाएगी, मतलब जो यूनिट है वो खत्म हो जाएगी। ओके, मैं कोशिश करूंगा फास्ट पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं यार, ताकि वीडियोस जो है ज्यादा लंबी ना जाए और आपको भी अपना टाइम ज्यादा वेस्ट ना करना पड़े इनके ऊपर, ठीक है। तो qualities of self motivated people, जो सेल्फ मोटिवेटेड बंदे होते हैं, सेल्फ मोटिवेटेड बच्चे होते हैं, उनकी क्या क्या क्वालिटीज होती हैं। सबसे पहला, know what they want from the life. सबसे पहले वो क्या होते हैं, उनके गोल डिसाइडेड होते हैं, उनको पता होता है कि हमें किस रास्ते से जाना है और कहां जाना है, ठीक है। लेट्स से अगर मान लो मुझे एग्जाम सेंटर हॉल जाना है एग्जाम देने के लिए, है ना, तो आपका गोल डिसाइडेड है कि भाई हमें एग्जाम देने ही जाना है। अगर मान लो आपको नहीं पता कहां जाना है, तो हम जा रहे हैं, ऐसे बीच में रोड आया तो यहां चल दिए, यहां बीच में आया तो यहां चल दिए, तो ये क्या है, आपको नहीं पता कहां जाना है, यू आर कंफ्यूज। तो आपका जो गोल है, मतलब जो क्वालिटीज होती है, जो सेल्फ मोटिवेटेड, सेल्फ मोटिवेटेड कौन हो गए, जिनका खुद अंदर से मोटिवेटेड लोग हैं, जिनको करना है कुछ लाइफ में, जैसे आप लोग, मुझे पता है आप लोगों को भी कुछ करना है लाइफ के अंदर, है ना, तो उनको पता होता है कि हमें कहां जाना है। उसके बाद दे आर फोकस्ड, वो डिस्ट्रैक्शन बिल्कुल नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, मैंने आपको शुरू में एक एग्जाम्पल बताया था डायरी का, है ना, जो भी बीच में डिस्ट्रैक्शंस आते हैं मैं इस डायरी में लिख देता हूं, है ना, मैं इस डायरी में क्या हूं, लिख देता हूं डिस्ट्रैक्शंस को। फिर मैं बोलता हूं कि चलो 2 घंटे बाद का मेरा सेशन है, उसके बाद मैं इस डायरी के ऊपर सोचूंगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है ना। तो और जो टेम्परेरी थॉट आया था वो गायब हो गया। अब अब ये डायरी साइड में रख दी, मुझे पता है। अब 15 मिनट बाद दूसरा कोई थॉट आया, ये सबके साथ होता है यार, मेरे साथ भी होता है, है ना। लेट्स से मैं पढ़ रहा हूँ, पता चला कि यार उस दिन हमने ऐसे पार्टी करी दोस्तों के साथ, तो अभी वहां पे भी जाना चाहिए, तो ये क्या है, माइंड में ना एकदम खत्म कर देते हैं सारी चीजें। फिर मैंने यहाँ पे लिख लिया कि दोस्तों के साथ पार्टी, अब सोचेंगे इसके बारे में 2 घंटे बाद। फिर 15 मिनट बाद एक और थॉट आया कि भाई मुझे तो वहां जाना था, फिर मैंने यहाँ पे लिख दिया इसमें कि चलो वहां जाना था, काम खत्म, ठीक है। तो ये डिस्ट्रैक्शंस खत्म हो जाते हैं ऐसे, आप भी अप्लाई करके देखना, बहुत मजा आएगा। उसके बाद देखो, नो व्हाट इज इंपॉर्टेंट, क्या इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में, उनको पता होता है कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है। अब कुछ होंगे जैसे शादियों का माहौल चल रहा है, कुछ होंगे जो एग्जाम के टाइम पे भी शादी अटेम्प्ट करने जाएंगे, मतलब शादियों में जाएंगे दोस्तों अपने जो फैमिली मेंबर्स है या कुछ भी, तो उनको ये नहीं पता कि अभी एग्जाम आ रहे हैं तो एग्जाम इंपॉर्टेंट है, उनके लिए इंपॉर्टेंस बदल गई, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो सेल्फ मोटिवेटेड पीपल लोगों के जो लक्षण होते हैं वो नहीं है। उसके बाद they are dedicated to fulfil their dreams, वो अपनी ड्रीम्स के लिए, अपने सपनों को पूरा करने के लिए एकदम डेडिकेटेड होते हैं, ठीक है। अपने सपनों को पूरा करने के लिए एकदम डेडिकेटेड होते थे कि नहीं यार ये करना है तो लाइफ में यही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो these are the qualities of self motivated people. ये भी आप यहाँ पे अब लिख सकते हैं इसको quality number 1, this is quality number 2, this is 3 और ये क्वालिटी नंबर 4, ठीक है। पॉइंट में लिख सकते हैं इनको। ओके, ये जो क्वालिटीज है ये रही। नेक्स्ट देखते हैं अभी। ओके।
Now building self motivation, ठीक है, अब जो खुद का जो मोटिवेशन है उसको हम कैसे बिल्ड करेंगे, अंदर से खुद कैसे लेके आएंगे। Now building self motivation, now find out your strength. सबसे पहले तो अपनी स्ट्रेंथ का पता लगाओ कि क्या ये जो काम है, क्या ये मेरी स्ट्रेंथ में आता है, क्या मैं कर सकता हूं। ओके, लेट्स से अगर कोई पांच साल का बच्चा है, उसको मैं बोलूं पच्चीस किलो वजन उठाना है, क्या उसकी स्ट्रेंथ में है पच्चीस किलो वजन उठाना? मेरे हिसाब से तो नहीं होगा, है ना। पच्चीस किलो या तीस किलो, पचास किलो वजन लेट से उठाना है, तो उसकी स्ट्रेंथ में ये वजन नहीं होगा, तो वो नहीं उठा पाएगा, ठीक है। अगर मैं यही काम बोलूं आप लोगों को कि चलो भाई दस किलो वजन उठाना है, क्या आप उठा लेंगे? बिल्कुल उठा लेंगे। तो ये आपकी स्ट्रेंथ के अंदर है, आपकी इतनी स्ट्रेंथ है। स्ट्रेंथ मतलब वो ताकत मत समझना, ठीक है, आप कॉन्फिडेंट है इस चीज को लेके कि हाँ आप ये काम कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद कुछ ऐसे फील्ड होते हैं जैसे किसी की इंग्लिश बहुत अच्छी होती है, अब अगर मैं उसको बोलूं कि आपको तो इंग्लिश में बात करनी है, क्या वो कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। अगर किसी की हिंदी बहुत अच्छी है और उसकी इंग्लिश बिल्कुल एकदम बेकार है, डब्बा है, अगर उसको जाके बोल दिया जाए कि आपको सिर्फ इंग्लिश में बात करनी है, क्या वो कर सकता है? जी नहीं, उसकी स्ट्रेंथ में है ही नहीं, उसकी स्ट्रेंथ कम पड़ जाएगी यहाँ पे, है ना। तो ये क्या हो गया, सबसे पहले तो अपनी स्ट्रेंथ का पता लगाना है कि क्या काम मैं कर सकता हूं, क्या मैं नहीं कर सकता। दूसरा, set and focus on your goals, अपने गोल्स जो है उन पे फोकस रहना है, ठीक है, बीच में डिस्ट्रैक्शन बिल्कुल नहीं आने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आएंगे भी तो सॉल्यूशन मैंने बता दिया है, टेक अ डायरी, लिख लो, इतने देर बाद सोचेंगे इसके बारे में, ओके। तो यहाँ पे क्या होगा, set and focus on your goals. तीसरा जो पॉइंट है, डेवलप अ प्लान। अब जो गोल्स आपने डिसाइड किए हैं, लेट्स से मुझे मैथ्स में छियानवे नंबर, 95, 99, 100 नंबर लेके आने हैं, तो उसके लिए प्लान बनाओ भाई, कैसे आएगा, कैसे आएंगे वो मार्क्स, ऐसे नहीं आएंगे, ठीक है। आपको प्लान बनाना पड़ेगा, पूरा टाइम टेबल शेड्यूल करना पड़ेगा, भाई इतना क्वेश्चन ये प्रैक्टिस करना है, ये प्रैक्टिस करना है, तब वो मार्क्स आएंगे, ठीक है। Stay loyal to your goals, अपने जो गोल्स हैं उन पे लॉयल रहो। लॉयल मतलब कुछ लोग होते हैं जब पेरेंट्स आते हैं तो किताब खोल के बैठ जाते हैं, है ना, कुछ बच्चे होते हैं ऐसे, और पेरेंट्स जाते ही किताब बंद, मस्ती चालू। तो वो अपने साथ लॉयल नहीं है, अपने गोल के साथ लॉयल नहीं है, मतलब सच, मतलब उनसे धोखा दे रहे हैं उनको, तो वो नहीं होना चाहिए, है ना। तो अपने गोल्स को धोखा नहीं देना है, ठीक है, उनके लिए मेहनत भी करनी है। ओके, नेक्स्ट, गोल्स। गोल्स होते क्या हैं? सबसे पहला, they are the set of dreams with a deadline to get them. ये एक सेट ऑफ ड्रीम्स होता है, ये हमारे सपने होते हैं बेसिकली, और उनको हम एक डेडलाइन देते हैं। लेट्स से एक जो ये एग्जाम का ही कंपटीशन दूंगा मैं, फॉर एग्जांपल, सॉरी, मैं एक अपने यूट्यूब का एक वो देता हूं आपको, एग्जांपल देता हूं, ठीक है। मैंने एक गोल डिसाइड किया है कि मुझे इस डेट तक इतने अपने सब्सक्राइबर्स पूरे करने हैं। लेट्स से अगर अभी कितने हैं, लगभग 1400 के करीब है, मैंने डिसाइड किया कि मैं इस साल के एंड तक 2000 कर लूंगा, 2500 कर लूंगा या ती-, 3000 कर लूंगा। इस टाइप की चीजें अगर मैं डिसाइड करता हूं तो दैट इज माई गोल। और उन्होंने मैंने, मैंने उसमें एक टाइम लिमिट डाल दी कि भाई इस टाइम तक करना ही करना है, ये डेडलाइन है, है ना। तो उसके लिए क्या करूंगा, मैं बहुत ज्यादा मेहनत करूंगा, कोशिश करूंगा मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़े, ठीक है। तो इस टाइप की चीजें क्या है, ये मेरा गोल हो गया लेट से। उसके बाद goal setting, it is all about finding, listing your goals and planning how to achieve them. Same वही बात है कि अब मैं जब मैंने गोल सेट कर लिया, अब मैं ये प्लान करूंगा कि मुझे कौन सी वीडियो बनानी चाहिए कि आप लोग की मदद हो जाए, ठीक है, बच्चों की हेल्प हो जाए। तो ये चीजें मैं सर्च करूंगा, अब ये चीजें मैं अपने डायरी में लिखूंगा कि भी प्लानिंग करूंगा कि ये काम करना चाहिए, इससे क्या होगा, बच्चों की हेल्प हो जाएगी, है ना। तो ये काम हम कर सकते हैं। तो ये गोल सेटिंग हो गया। गोल समझ में आया, गोल सेटिंग समझ में आया। अब बात करते हैं smart. What is smart, this is very important. यहां से एक क्वेश्चन आएगा, लिख के ले लो भैया, यहां से एक क्वेश्चन जरूर आएगा। इस स्मार्ट का फुल फॉर्म याद कर लेना, this is very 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 important, star mark है एकदम, ठीक है, ओके। देखो यहां पे स्टार में स्मार्ट जो गोल होते हैं, गोल हमेशा स्मार्ट होना चाहिए, ठीक है, मतलब एकदम स्मार्ट गोल। कैसे स्मार्ट गोल? अब स्मार्ट का फुल फॉर्म होता है कुछ, स्मार्ट एस मतलब स्पेसिफिक, ठीक है। आपका गोल स्पेसिफिक होना चाहिए कि नहीं ये काम है तो यार यही काम करना है, दूसरा कुछ काम नहीं करना इसके अलावा। टेंथ क्लास में 95% लेके आने हैं तो 95% लेके ही आने हैं। You are crisp and, crisp and clear कि भाई ये टास्क है मेरा, ये कंप्लीट करना है। कुछ के गोल्स होंगे कि यार 10वीं में बस 50% आ जाए, पास हो जाए, वो ही बहुत बड़ी बात है, है ना। कुछ का गोल होगा कि 80 प्लस लाने हैं। तो ये जो स्पेसिफिक टास्क है आपका, दिस इज योर एस, जो आपका एक गोल में जो, uh, स्पेसिफिक टास्क हो गया, ठीक है। उसके बाद मेजरेबल, जो गोल्स हैं वो मेजरेबल होने चाहिए। How much time it will take, ठीक है, उसमें टाइम कैलकुलेशन होनी चाहिए। लेट्स से कि मुझे इस चैनल को बहुत बड़ा बनाना है, है ना, या फिर आपको बहुत अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, तो कितना टाइम लगेगा आपको ये अच्छे नंबर लाने के लिए, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। अब तो एक महीना ही बचा हुआ है, एक महीना भी कहाँ, एग्जाम आ ही गए, बस 10-5 दिन बचे हुए हैं, ठीक है। तो ये चीजें आपको क्या करनी पड़ेंगी, नापनी पड़ेंगी। नापनी इन द सेंस कि मेजर कर दो। एम का मतलब हो गया मेजरेबल, स्पेसिफिक, मेजरेबल। तीसरा अचीवेबल, ठीक है। अब उस टास्क को, अब उस गोल को कैसे अचीव करना है। अब अगर मान ले एक, मान लो आपने एक गोल ले लिया, एक टास्क ले लिया कि भाई ये आ, मुझे 95% मार्क्स लाने हैं, तो ये 95% मार्क्स आएंगे कैसे? क्या एक दिन में आ जाएंगे? नहीं आएंगे। क्या 10 दिन में आ जाएंगे? नहीं आएंगे। आपको उसके लिए दिन भर मेहनत, मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है, बहुत टाइम तक मेहनत करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, उन टास्क को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दो, है ना। वो एग्जाम्पल आपने सुना होगा, जब अगर हम एक पतली लकड़ी को तोड़ते हैं तो आसानी से टूट जाती है, लेकिन अगर हम बहुत सारी लकड़ियों को इकट्ठा जोड़ के तोड़ते हैं तो नहीं टूटती। तो यहाँ से दो चीजें सीखने को मिली, उन जो बहुत सारी लकड़ी होती है उनको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दो तो आसानी से टूट जाएंगे, सिंपल सी बात है, है ना।
तो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो गोल है वो अचीवेबल होना चाहिए, है ना। उनको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना है, तब जाके वो कंप्लीट होगा अच्छे से। उसके बाद होता है रियलिस्टिक। आपका गोल रियलिस्टिक होना चाहिए। रियलिस्टिक मतलब जो पॉसिबल हो, ठीक है। अब एक स्टूडेंट बनाए एग्जाम से एक दिन पहले, कुछ नहीं पढ़ा पूरे साल, और एक दिन पहले बोलता है कि मैं इस पूरी किताब को एक दिन में पढ़ दूंगा और बहुत अच्छे नंबर ले आऊंगा। इज इट पॉसिबल? होगा एक आध परसेंट लोगों के लिए, बट 99% लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है, है ना। उसके लिए आपको पूरी किताब के लिए टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पे क्या हो गया, मैंने देखो रियलिस्टिक नहीं है ये गोल आपका, कि पॉसिबल नहीं है, है ना। उसके बाद देखो time bound, set your limits. Time bound, time bound मतलब अब उसके अंदर क्या करना है भाई, लिमिट्स को सेट करना है, है ना। लिमिट्स को सेट करना है। लिमिट्स को कैसे सेट करना है, हम्म, अपनी लिमिट सेट करनी है उसमें कि भाई ये जो टास्क है, ये जैसे मैं, मुझे मैथ्स का क्वाड्रेटिक इक्वेशन खत्म करना है, तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन ना दोपहर के 2 बजे तक खत्म हो जाना चाहिए, अदरवाइज प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। तो ये आपका एक टाइम बांध दिया आपने, टाइम बाउंड कर दिया कि भाई ये सिर्फ इतने टाइम तक खत्म हो जाना चाहिए। ओके, नेक्स्ट देखो सेल्फ मैनेज, सेल्फ रेगुलेशन और टाइम मैनेजमेंट कैसे करते हैं उसके बारे में बात करेंगे अभी। Okay, this is your last topic, ठीक है। 5 मिनट और झेल लो यार, बस उसके बाद हो गया टास्क खत्म। देखो session 5, self regulation and time management, 4 steps for effective time management. Effective time management के लिए 4 स्टेप्स है। पहला, ऑर्गेनाइज। अपना जो गोल है, ठीक है, अपना जो प्लान है उसको ऑर्गेनाइज करना है। ऑर्गेनाइज मतलब पहले ये काम करना, फिर उसको दूसरा पॉइंट पे ये, तीसरे पॉइंट पे ये, अपने गोल्स को ऑर्गेनाइज करना। उसके बाद एक लिस्ट बनानी है, प्रायोरिटाइज करना है चीजों को, ठीक है, प्रायोरिटी देनी है। उसके बाद कंट्रोल करना है, जो डिस्ट्रैक्शंस आ रहे हैं बीच में उसके ऊपर कंट्रोल, स्टॉप। जैसे मैंने डायरी बनाई ना, सेम ऐसे ही आपको स्टॉप लगाना है कि भाई ये काम नहीं करना इसके बीच में। दूसरा ट्रैक करना है कि भाई जब दिन खत्म होने वाला होता है एंड में आपको ट्रैक करना है कि क्या ये मेरा टास्क कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, है ना। तो ये आपके 4 स्टेप्स हैं जो हम फॉलो कर सकते हैं, 1 2 3 एंड 4। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो, okay, next is tips for practice. Tips for practicing the 4 steps for effective time manage, time management. Time management के लिए क्या क्या स्टेप्स हम फॉलो कर सकते हैं। पहला, अवॉइड डिले। एक तो डिले अवॉइड कर सकते हैं कि भाई पोस्टपोन नहीं करना चीजों को, ठीक है, कि भाई मैं बोलूं कि आज नहीं कल करेंगे इस काम को, कल तो कभी नहीं आता, सुना होगा आपने ये बात, है ना। तो ये चीजें हमें करनी है। उसके बाद organise your room and school desk. अब अपनी रूम और स्कूल डेस्क को ऑर्गेनाइज करना है बेसिकली, अपने जो कमरा है उसको एकदम ठीक ठाक रखना है, स्कूल की जो डेस्क है वो ठीक ठाक रखनी है, ठीक है। नाउ डेवलप नो डिस्टर्बेंस जोन, एक नो डिस्टर्बेंस जोन डेवलप करना है कि भाई जब मैं ये काम कर रहा हूं तो मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, ठीक है, जहां पे आप बहुत अच्छे से बैठ सक, बैठ सकते हो और अपने इंपॉर्टेंट टास्क को कंप्लीट कर सकते हो। तो वहां पे क्या है, जैसे अभी मैं वीडियोस बना रहा हूं तो मैंने कमरा बंद किया हुआ अंदर से, तो यहाँ पे क्या है, नो डिस्टर्बेंस जोन है, कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं करेगा, है ना। उसके बाद यूज वेटिंग टाइम प्रोडक्टिविटी, जो टाइम है उसको बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना है। फिर एक टू डू लिस्ट बनानी है कि भाई प्लानिंग बेसिकली कि क्या टास्क कंप्लीट करने हैं हमें, क्या नहीं करने, ठीक है, उन लिस्ट। फिर प्रायोरिटाइज करना है, कौन सा काम पहले करना है, कौन सा काम बाद में करना है। रिप्लेस यूजलेस एक्टिविटी, जो एक्टिविटी करने की नहीं है वो हमें नहीं करनी, सिंपल सी बात है, टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। एग्जाम टाइम पे अभी खेलना बंद कर देना है, तो यहां पे क्या होगा, आप टाइम को बहुत अच्छे से मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। So that's all all about your stress management skills जो थी वो वाली यूनिट थी, ये खत्म हो गई है। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, बिकॉज आगे आने वाले टाइम पे किताब से भी नहीं बहुत अच्छी अच्छी चीजें आपको देखने को मिलेंगी इस चैनल के ऊपर। Okay, so thank you so much. And इस वीडियो को अपने जो दोस्त हैं उनके जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें शेयर कर देना, क्लास के व्हाट्सएप ग्रुप में, सो दैट उनका भी थोड़ा भला हो सके। Okay, thank you so much, thank you, take care.